Hello everyone, question is the bisector of angle A in triangle ABC meets BC and D. देखिए एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल ABC, ये है triangle ABC, triangle ABC, ठीक है। इसका एंगल ए का बाइसेक्टर है, एंगल ए का बाइसेक्टर है, ये क्या है, एंगल ए का बाइसेक्टर है जो कहाँ जाके मिल रहा है, डी पे, ठीक है। ए बी दिया है अपन को 15 सेंटीमीटर, ए सी दिया है 13 सेंटीमीटर और बी सी दिया है, पूरा बी सी दिया है यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना, 14 सेंटीमीटर। बी सी कितना दिया है, 14 सेंटीमीटर दिया है, ठीक है। अपन से क्या पूछा, अपन से DC की लेंथ पूछी है, ठीक है। अच्छा अपन को ये पता है कि एंगल बाइसेक्टर जो रहता है वो साइड के रेशो में सामने वाली साइड मतलब तीसरी साइड को बांटता है, मतलब इनका रेशो कितना जाएगा, यहाँ से ये आ जाएगा फिफ्टीन रेशो थर्टीन, ठीक है। अच्छा टोटल साइड कितनी दी है, 14, टोटल साइड दी है 14, ठीक है। और ये टोटल अगर रेशो को टोटल करें तो कितना आ रहा है, fifteen plus thirteen twenty eight, मतलब ट्वेंटी एट यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, 14। तो यहाँ से एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन बाय टू। अपन से पूछा है DC, DC का मतलब 13 यूनिट, 13 यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, thirteen into one by two, जो कि क्या हो जाएगा, सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। कौन से ऑप्शन में, C option, C option is correct answer. Thank you so much.